थंडी थंडी कुलफी अपने घर बना कर रख लिजी और कोई भी आए उनको आभी थंडा थंडा सारो कीजिए काफी टेस्टियों काफी अच्छी रखती इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है हाप केजी मिल्क एक मोटे तले की कड़ाय लेकर इसमें सारा मिल्क मैंने डाल दिया है और अब मैं इसको उबलने के लिए छोड़ दूंगी यहाँ पर मैंने फूल फेट दूद लिया है और यह कर्म किया हुआ इसमें थोड़ी मलाई भी आ गए थी जो मैंने इसमें एट कर इसको अच्छे से चलाते जाएंगे और हमें इसको उबलने देना है जब तक कि यह आदा ना दे जाएंगे और इसमें अच्छा कलर और इसकी अच्छी से फ्रिग्रेंस आए क्योंकि केसर पिस्ता कुल्पी है इसके लिए मैंने आटदर स्ट्रेट केसर के डालती हैं ओर इसको दूद्ट के अंदर ढाल देंगे और इसको दबा दबा कर इसमें मिक्स होने तक में से पकाएंगे और यह इसमें कुल्पी में ताने वाली कुल्पी मील तेस्टर आएगा और दाना इसका बनाने के लिए आप थोड़ा पनी क्रेस्ट करके एट कर सकते हैं मैंने यहाँ पर उसी कटोरी से कटोरी भर कर चीनी लिए जो मैंने भी हाफ डाली है और हाफ भी डाली है मैंने मतलग 3-4th कब इसमें चीनी एट की आप आपके टेस्ट के अकोर्डिंग कम या अगर के पास आपके पास टेस्ट लाएक न करते हैं और यहाँ पर इलाइची पावड़ोर्ड डाल सकते हैं तूड ठंडा होगा है मैंने पृस्त घत्र बड़क रख लिए आव हम इसको पूरा ठंडा होने देंगे और यहाँ पर मैं लास्ट में इसमें और अठ्छा क्री देने के लिए दू बड़े चमच दूद की मलाई एट कर रही हूं आपके पास हो तो डाली है नहीं तो आप बिना इसके भी बना सकते हैं इसमें फेट कंटेंड बन जाएगा और जो हमारी कुलपी है एक जम सोप्ट जमेगी दूद हमारा ठंडा हो गया है मेरे पास यहां फ कि आपको पूइलप fist प्रेप करेंगें अगर है कि पास यह ना हुँ तो आपको भी पॉलेतिन से इसको डर लगत जीए और उपर से एक लेंज्टिक लगा दीजिए और यह पेग हो जाएगा आप के बीज्तेस में हैजाइगा और प्यज्टिक निकल आएगा सोटेथिजम इसको फ्रीज में जमने के लिए छोड़ देंगे और नाइट या जब तक हमारी कुलपी अच्छे से जम कर रेडी न हो जाए आप चाहिए इसको प्योर मिल्क से भी बना सकते हैं यहाँ पर मैंने हाप लिटर मिल्क के लिया था आप लिटर लीजी और इसको रिडियूस करके इस तरह से जमा दीजिए और नाइट जमने के बाद देखिए हमारी कुलपी इस तरह सो गई इस तरह से आप हाथ से थोड़ा सा इसको मसल लिए या फिर आप पानी में टिप करके रग दीजी तो यह आसानी से निकल जाए यह साइडों में थोड़ा नाइप से भी आप स्क बनकर रेडी हो गई इस पुन वाली भी कुलपी हमारी अच्छे से निकल गई है आप भी इस तरह से बनाकर रेडी कीजिए यह घर वालों को और मेहमानों को सभी को बहुत तासन आएगी और काफी टेस्टी लगती है यह देखिए कि एक दम सोब्ट हमारी केसर पिस्ता कु अच्छ भी नहीं पिगड़ता है और यह काफी टेस्टी लगती है और यह देखिए इस तरह से काली मिर्च और कसूरी मेती की मत्री इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यह आप लिया है करी 500 ग्राम मेता या अगर आप कप से मेजर करना चाहें तो यह देखिए 200 ml का इसको इसको इस तरह से फूल भर कर मैंने चार कप लिया है अब मैं इसमें टेस्ट के अकोड़ी एक चमज यहां पर नमकेट कर दूंगी आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं और एक चमज मेने आप अच्छ से क्रस्ट करके मिक्स कर दिया अब बीक में इस तरह से होल बना रखेगा और इसमें मैंने आदा गब जित्ता ही पानी डाल दे थोड़ा कम डालीगा और पेल को अच्छ से मिक्स कर लेंगे और पानी को इस मेथट से जब हम समोसे फ्राय करेंगे तो इस पर बबल बिल्कुल भी नहीं आएंगे और इसकी इसकी नुपर से एक जम शाइनी बनेगी एक जम प्लेन और हमें एक जम टाइट डो मतलब पूरी से थोड़ा टाइट डो यहां पर बना कर इसका रेडिक कर लेना है और समोसे में बढ़ने के लिए मैं यहां पर ले रहे हैं मिक्स नमकीन यह खट्टा मीटा और मिक्स से इसमें और खुछ भी एट करने की जड़त नहीं मैं सिर इसमें यहां पर थोड़ी किसम शेट करूंगी और इससे हाथ से अच्छे से मसल लीजी अगर आपक नमकीन ना कर उनको एक दरदरा फ्राय करके मसाले डाल कर उसको भी आप इसमें सील कर सकते हैं लेकिन यह नमचीन का अच्छा ओप्संस है इसमें आपको एक्स्टा कुछ करने की जरत नहीं है हमें समोशे के लिए एक छोटी सी रोटी बेल लेनी है और इसको इस तरह से बीच में से कट क जाना है ताकि जब हम फ्राय करें लोफ लेंपर यह खुले नहीं अक्सर क्या होता है कि थोड़ा सा भी कम प्रेस करने पर जब लोफ लेंपर फ्राय करते हैं खुल जाते हैं और अब हम इसमें हाप चमश चिलिग है जितनी इसके अंदर आए उतनी इसमें भर देंगे और पर भी हमें अच्छे से पानी लगा देना है और इसको इस तरह से फोल्ड करने का तरीका कुछ इस तरह से आदा हमने पेले फोल्ड कर दिया और बचे हुए आदे को इस तरह से एक प्लेट्स लेते हुए इसके पीछे लाकर हमें यह इस तरह से जोइंट कर देना है और हमक इसको बनाने का एक और दूसरा तरीका भी में आपको बताती हूँ अगेन हमने ये एक कॉन तयार कर लिया है हनके हाँ से प्रेस करते हो इसके चारो जितने भी कॉर्णरे उदर थोड़ा सा पानी लगा कर ताकि अच्छे से चिपक जाए फिर हाप टीस्पून हमने इसके हमें इस तरह से पानी लगा लेना है और डिरेक्टरी पीछे इस तरह से प्लेट्स लेकर इसको टार्न कर देना है और फिर चिपका देना है इस तरह से भी आपका समोसा बना कर रेडी करेंगे तो असनी से बन जाए जाए काफी अच्छे लगते हैं और बनने के बाद काफी बनाईएगा और बच्चे एक बार खाने के बाद इनको बार बार बनवाना की डिमांद करेंड़ इस तरह से हमें इसारे समों से भर कर रख लेंगे लेकिन मिना इनको सांती जाँगही और fry करती जाओंगे क्योंकि यह low flame पर fry होते हैं और इसमें काफी टाइम लगता है इसलिए में एक साइड इनको बनाती जाओंगी और एक साइड इनको fry करती जाओंगी एकदम धीमियाद पर यह देखी थन्डा ही तेले बिल्कुल हमारा हलके हलके बबल आ रहे थे जब मैंन हाई नहीं करने हैं मीडिया में रखने हैं और ताकि इनमें अच्छा सा कलर आ जाए इसके लिए हमें थोड़ी सी क्लेम बढ़ा देनी हैं और देकि दूसरी साइड में इनको बना कर रेडी भी करती जा रही हूँ और एक साइड यह सीखते भी जा रहे हैं इस तरह बनाने से काम जल्दी हो जाता है और हमारे टाइम भी काफी बच जाता है समोसे हमारे अच्छे से गोल्डन कलर के फ्राय हो गए हैं तो मैंने इनको निकाल लिया है अब हम गेस को बन कर देंगे और तेल को फिर ठंडा होने देंगे फिर मैंने सारे समोसे जितने भी बने थे उतने ड जो मेदा था गुदा उसको रख लिया था उसमें थोड़ी सूजी कसोरी मेथी काली मीच और चुटकी बेकिंग सोडा एट करके इस तरह से मत्री बना कर रेट कर ली ये भी काफी टेस्ट लगें किसी दिन आपके सांद इसका बड़ा वीटो शेयर करूंगी और ये देखी अ लवी दूमें थेंक यू बबाई